Hey everyone, welcome back to the accountancy class. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो जैसे कि आपको पता है कि लास्ट क्लास में हमने अपना स्टार्ट किया था Accounting Ratios. बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Accounting Ratios में हमने अपनी पहली रेशियो कर ली थी current ratio. Current ratio के concepts, important points, important questions सब कुछ हमने कवर कर लिया था। तो current ratio हमारी कंप्लीट हो चुकी है। Now today we are going to start the second ratio, that is quick ratio, right. Liquidity ratio हमारा फर्स्ट पार्ट था। लिक्विडिटी रेशियो में हमारी दो रेशियोज आती है, करंट और Quick Ratio. करंट हो चुकी है, Quick खत्म करेंगे, लिक्विडिटी खत्म हो जाएगी, राइट। Quick Ratio का मतलब क्या है, जरा स्टार्ट करते हैं। देखो, Quick Ratio और Liquid ratio और Acid test ratio, ये सब इसी के नाम है। एक ही रेशियो के अलग अलग नाम है, एसिड टेस्ट, Liquid, Quick, ठीक है। क्या मतलब होता है और current ratio से ये कैसे अलग है? Current ratio में हमने क्या देखा था कि current ratio आपको बताता है कि अगर आपको अपनी करंट लायबिलिटी को पे करना है तो आपके पास कितने current assets होने चाहिए। current assets और करंट लायबिलिटी के बीच का रिलेशन कौन बताएगा आपको? Current ratio, ठीक है। अब current assets का मतलब क्या था कि बारह महीने के अंदर अंदर या फिर ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर अंदर आप उस एसेट को कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, बिल्कुल सही। लेकिन लेकिन बारह महीने बहुत टाइम होता है, यस और नो। अगर आपको देखना है कि यार बारह महीने छोड़ो, अभी तीन चार महीने में अगर आपकी कोई लाइबिलिटी आ गई, दो महीने में अगर आपकी कोई लाइबिलिटी आ गई, उसका बताओ। अगर मुझे दो महीने के अंदर देखना है कि क्या आप अपनी लाइबिलिटी को पे कर सकते हो या नहीं, तो मैं क्या current ratio यूज कर सकता हूँ? नहीं, तब मुझे यूज करनी पड़ेगी Quick Ratio. Quick का मतलब क्या है? जो करंट से ज्यादा Quick है, करंट एसेट से ज्यादा जो Quick होते हैं उसको हम बोलते हैं Quick एसेट्स, यस और नो, जो फटाफट से कैश में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो करंट एसेट और Quick एसेट्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, एक छोटा सा डिफरेंस है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ज़रा देखते हैं। तो पहली बात तो क्या है कि Quick Ratio का फॉर्मूला क्या होगा? Quick assets divided by current liability. Current liability को पे करने के लिए आपके पास Quick एसेट्स कौन से हैं, ठीक है। Relationship between quick assets, liquid assets और the current liability. तो बेसिकली नाम अलग अलग है, काम वही है, ठीक है। Quick assets are those assets which can be quickly converted into cash. Quickly मतलब फटाफट से आप कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। current assets में टाइम लग सकता है, ठीक है। अब current assets और Quick एसेट्स में क्या डिफरेंस है, ध्यान से देखो। Quick assets is equals to current asset minus inventories minus prepaid minus advance taxes. क्या मतलब है इसका? जितने भी आपके current assets हैं उनमें से आपको ये तीन एसेट्स को हटाना है क्योंकि ये स्लो हैं, ये धीरे धीरे कन्वर्ट होते हैं। Let's say inventories. अब इन्वेंट्री अगर आपकी है तो भाई आपको क्या पता इन्वेंट्री कब बिकेगी, पता है क्या आपको? लग हो सकता है इन्वेंट्री बेचने में, आपका स्टॉक बेचने में तीन महीने लग जाए, छह महीने लग जाए, दस महीने लग जाए, नहीं पता ना, इसको हटा दो।
इसको हटा दो। प्रीपेड एक्सपेंसेस, अरे प्रीपेड एक्सपेंसेस तो आप कैश में कन्वर्ट ही नहीं कर सकते। क्या प्री प्रीपेड एक्सपेंसेस का मतलब क्या होता है? वो एक्सपेंस जो आपने पहले ही पे कर दिए, जिसका बेनिफिट आपको मिलना बाकी है, बेनिफिट मिलना बाकी है इसलिए वो एसेट है। एसेट का मतलब क्या होता है? जिससे आपको बेनिफिट मिलता है। और क्या बेनिफिट अगर आपको बारह महीने के अंदर मिल रहा है तो आपका करंट एसेट है। लेकिन हम अभी देख रहे हैं कि फटाफट से कैश में कन्वर्ट कौन से हो सकते हैं। प्रीपेड एक्सपेंसेस कैश में कन्वर्ट ही नहीं हो सकते, हटाओ। एडवांस टैक्स का मतलब क्या होता है? जो टैक्स आपने एडवांस में पे कर दिया, कैश में कन्वर्ट हो सकता है क्या? क्या आप उसको बेच सकते हो क्या? नहीं। तो ये तीनों जो हैं, ये तीनों हैं बहुत ही स्लो, ठीक है, या तो कैश में कन्वर्ट नहीं हो सकते या फिर कैश में स्लो कन्वर्ट होंगे, जैसे इन्वेंट्रीज। ये तीनों एसेट को अगर आप करंट एसेट की फैमिली से दूर कर दोगे तो करंट एसेट की फैमिली भी Quick हो जाएगी। क्या बन जाएगी हमारी? Quick assets. तो quick assets equals to current asset minus तीन स्लो बैट्समैन, आपके इन्वेंट्रीज, आपके प्रीपेड एक्सपेंसेस, आपके एडवांस टैक्सेस। इन तीनों को हटाते ही फैमिली स्ट्रांग हो गई, फैमिली फास्ट हो गई, जिसको हम क्या बोलते हैं? Quick assets, ठीक है। करंट लाइबिलिटी जो हमने पहले डिस्कस की थी बिल्कुल की बिल्कुल वैसी है, कुछ भी अलग नहीं है। Liquid ratio, quick ratio is an indicator of short term debt paying capacity of an enterprise and is a better indicator of liquidity of the business. अगर आपको जानना है कि बिजनेस की लिक्विडिटी कितनी अच्छी है, लिक्विडिटी का मतलब क्या है कि वो कितना जल्दी अपने लायबिलिटी को पे कर सकती है, तो करंट एसेट से बेटर कौन सी रेशियो है? Quick ratio, क्योंकि ये आपको बताएगी कि फटाफट से आप अपनी लायबिलिटी को कैसे पे कर सकते हो, राइट। ठीक है, फटाफट से कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं और इस रेशियो को खत्म करते हैं। छोटी सी रेशियो है, क्या है? Calculate the liquid ratio from the following information. आपको Liquid ratio निकालनी है, Quick Ratio लिखा हो वो भी वही है, एसिड टेस्ट वही है, Liquid वही है, ठीक है। इसको निकालने के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए, एक तो Quick एसेट्स और एक करंट लायबिलिटी। देखते हैं कि आपको गिवन है या नहीं। लायबिलिटी करंट दे रखी है, वाह, ठीक है। current assets गिवन है, इन्वेंट्री गिवन है, एडवांस टैक्स गिवन है और प्रीपेड एक्सपेंसेस गिवन है। आपको पता है Quick एसेट का फॉर्मूला होता है current assets माइनस आपके इन्वेंट्री माइनस आपके prepaid expenses minus advance tax, हाँ या ना? सब कुछ गिवन है, निकाल लेंगे। current assets हैं एटी थाउजेंड के, इन्वेंट्रीज गिवन है आपको ट्वेंटी थाउजेंड की, प्रीपेड एक्सपेंसेस भी आपको गिवन है फाइव थाउजेंड के और एडवांस टैक्स भी गिवन है फाइव थाउजेंड का। यह आपका कितना आ गया? सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। और करंट लायबिलिटी आपको कितनी गिवन है? सॉरी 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 ये आपका आ गया फिफ्टी थाउजेंड, कितना आ गया? Fifty thousand. और आपका करंट लायबिलिटी भी आपको गिवन है कितने की? फिफ्टी थाउजेंड की। फॉर्मूला क्या होता है? Quick assets अपॉन में करंट लायबिलिटी, आंसर आ गया वन is to one. और आइडियल रेशियो क्या थी? वन is to one. इसका मतलब कंपनी बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। आंसर क्या है? वन is to one, ठीक है। ये तो बहुत ही सिंपल था, ऐसे क्वेश्चंस आने के चांसेस कम है। नेक्स्ट एग्जांपल देखो, एग्जांपल नंबर टू, इन्वेंट्रीज दे रखी है, वर्किंग कैपिटल दे रखी है, करंट एसेट दे रखा है और आपको बोला है कि Liquid ratio निकालो। अरे बाबा रे बाबा, ठीक है, आसान है, ध्यान से सुनो। जब भी आपको वर्किंग कैपिटल गिवन होगी, फॉर्मूला क्या है? Current asset minus current liability. Last video में देखा था current asset minus current liability. अब मुझे क्या बताओ, करंट एसेट गिवन है आपको, बिल्कुल गिवन है, वर्किंग कैपिटल गिवन है, क्या मैं करंट लायबिलिटी निकाल सकता हूँ? आसानी से निकाल सकता हूँ। देखो तो working capital equals to Current asset, current asset आपके फोर लाख, फोर लाख के आपके current assets minus current liability, solve करोगे तो ये आएगा one sixty, four lakh minus two forty आ गया आपका वन सिक्सटी, ठीक है। अब बात ये है करंट लायबिलिटी तो आ गई, लेकिन Quick एसेट्स तो अभी भी नहीं आए। और Quick एसेट का फॉर्मूला क्या था, करंट एसेट माइनस इन्वेंट्री, वो सब कुछ चीज़ें, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ क्या गिवन है, इन्वेंट्री। प्रीपेड एक्सपेंसेस गिवन नहीं है, एडवांस टैक्सेस गिवन नहीं है, तो नहीं गिवन तो नहीं गिवन, ठीक है। current assets आपके पास है फोर लाख के, इन्वेंट्री आपके पास है एट्टी थाउजेंड की, तो Quick एसेट्स आपके पास आ गए थ्री ट्वेंटी के। Quick एसेट थ्री ट्वेंटी के, करंट लायबिलिटी वन सिक्सटी की, दोनों को डिवाइड करोगे आंसर आ जाएगा two is to one. Again बहुत सिंपल, ठीक है। एक हमने वर्किंग कैपिटल वाला क्वेश्चन भी कर लिया। अब नेक्स्ट जो है ना उसको ध्यान से देखो। नेक्स्ट मैं आपको हर टाइप के क्वेश्चंस करा के चलूंगा, टेंशन मत लो। एग्जाम्पल नंबर थ्री क्या है, वर्किंग कैपिटल आपको गिवन है वन एटी की, बिल्कुल गिवन है। टोटल डेट गिवन है थ्री नाइंटी का, हाँ जी। लॉन्ग टर्म डेट इन्वेंट्री, ना तो करंट एसेट ना करंट लायबिलिटी, कुछ भी गिवन नहीं, कुछ भी गिवन नहीं है। ये टोटल डेट इन सब का मैं क्या करूं, मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ सिखाऊं। देखो एक सिंपल सी चीज़ सीख लो। बैलेंस शीट आपने सीखी है, बैलेंस शीट आपने सीखी है, आपको पता है जो हमारी एक साइड होती है इक्विटी एंड लायबिलिटीज़ वाली, अभी अभी हम बैलेंस शीट सीख कर आए हैं, बिल्कुल सीख कर आए हैं। उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, उसमें आपका एक तो होता है शेयर होल्डर्स फंड्स, क्या होता है, शेयर होल्डर्स फंड्स। उसके बाद एक हेडिंग होती है जो हमारी मेजर हेडिंग होती है। उसके बाद हमारी मेजर हेडिंग होती है non current liabilities, non current liabilities, और होती है करंट लायबिलिटी, यही होती है। और दूसरा जो हमारा हेडिंग होता है वो होता है एसेट्स। दूसरी जो हमारी हेडिंग होती है वो होती है एसेट्स की, बिल्कुल होती है। सबसे पहले हमारा होता है नॉन current assets और एक होता है current assets, बस यही सब चीज़ें होती हैं, नॉन current assets और current assets यही होती है। और ये दोनों हमेशा एक दूसरे के इक्वल होते हैं। क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, राइट। अब अगर आपको क्वेश्चन में यहाँ की इंफॉर्मेशन गिवन है, ठीक है, तो यहाँ की इंफॉर्मेशन आप उस डेटा से निकाल सकते हो। क्या बोल रहा हूँ मैं, देखो जैसे आपको यहाँ पे गिवन है, क्या गिवन है आपको, यहाँ पे गिवन है टोटल डेट थ्री नाइन्टी के। टोटल डेट का मतलब क्या हुआ, ये है आपका total debt, non current liability plus current liability. Debt का मतलब क्या है, लायबिलिटी। तो आपको टोटल लायबिलिटी गिवन है, कितनी है टोटल लायबिलिटी आपको गिवन है थ्री नाइन्टी, आपको थ्री नाइन्टी की टोटल लायबिलिटी गिवन है। अच्छा ठीक है। उसके बाद आपको दे रखा है long term debt three lakh के, आपको अलग से दे दिया, लॉन्ग टर्म का मतलब नॉन करंट, पता ही है आपको, थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड के, सॉरी थ्री लाख के, कितने के, थ्री लाख के। क्वेश्चन में गिवन है थ्री लाख के। मुझे एक बात बताओ, आपको दे रखा है कि टोटल थ्री नाइन्टी के हैं जिसमें से नॉन करंट थ्री लाख के हैं, तो क्या ये साफ साफ आपको पता नहीं चल रहा कि ये नाइन्टी थाउजेंड के हैं? अगर टोटल थ्री नाइन्टी दे रखा है, नॉन करंट थ्री लाख दे रखा है, तो करंट कितना होगा, नाइन्टी। करंट लायबिलिटी तो हमारी आ गई, बहुत बढ़िया। उसके बाद देखो आपको क्या क्या दे रखा है, आपको दिया हुआ है कि आपका वर्किंग कैपिटल कितना है, वन एटी। अब मुझे एक बात बताओ, अगर आपके पास करंट लायबिलिटी है, आपके पास वर्किंग कैपिटल है, क्या मैं करंट एसेट निकाल सकता हूँ? आसानी से निकाल सकता हूँ। Working capital is current asset minus current liability. Working capital आपका है वन एटी, करंट एसेट मैंने को निकालना है, करंट लायबिलिटी अभी आपने निकाली नाइन्टी की, हाँ या ना, बिल्कुल सही। तो करंट एसेट में मैं उसको प्लस कर दूंगा, आंसर आएगा टू सेवेंटी।
क्या मुश्किल था? बिल्कुल भी मुश्किल नहीं था। टू सेवेंटी आपका आंसर आ गया, ठीक है। आपके पास करंट एसेट है, करंट लायबिलिटी है, लेकिन दोस्तों आपको current ratio नहीं, आपको Quick Ratio निकालनी है, ठीक है। और Quick Ratio का फॉर्मूला बहुत सिंपल है, quick asset equals to current asset minus आपको यहाँ पे इन्वेंट्री गिवन है। तो टू सेवेंटी आपका करंट एसेट है, इन्वेंट्री आपकी नाइन्टी है, आपके Quick एसेट्स आ गए वन लाख एटी थाउजेंड, आ गए या नहीं आ गए? डिवाइड करूंगा करंट लायबिलिटी से नाइन्टी थाउजेंड, आंसर कितना आ जाएगा मेरा? आंसर आएगा two is to one, answer आ गया टू is to one. क्या आपको ये बात समझ में आई? Quick एसेट मेरे कितने के आ गए? वन एटी के, आंसर आ गया टू is to one. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था और इस वाले मेथड से करके चलोगे आसानी से हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जो आपको परेशान करता है, इंप्रूव और डिक्लाइन वाला, ध्यान से समझो। अब ऐसा सेम क्वेश्चन हमने current ratio के लिए भी किया था, बहुत डिटेल में हमने समझा था। यहाँ पे आपको सिर्फ दो तीन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, बाकी current ratio के ज़्यादा अच्छे से कर लेना। देखो क्या है, आपको गिवन है Quick Ratio कंपनी की कितनी है, two is to one. State giving reasons which of the following transaction would improve, decline और not change the quick ratio. आपको पूरा फॉर्मेट पता ही है। पहली हमारी है purchase of goods for cash, मैंने उसको हाईलाइट कर रखा, बोल्ड कर रखा, क्यों? देखो अब आपने गुड्स परचेज करे हैं, हाँ या ना, let's say आपने फिफ्टी थाउजेंड के गुड्स परचेज करे हैं, कितने के? फिफ्टी थाउजेंड के। अब जैसे ही मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि जब भी आपको एक रेशियो गिवन हो और क्वेश्चन ये वाला हो तो आप पहले ही एज्यूम कर लो कि आपके Quick एसेट्स कितने हैं और करंट लायबिलिटी कितनी है। टू is to one है तो मान लेते हैं कि Quick एसेट्स आपके पास टू लाख के हैं और करंट लायबिलिटी आपके पास वन लाख के है। टू is to one हो गया, हाँ जी हो गया। अब मान लेते हैं कि आपने फिफ्टी थाउजेंड के गुड्स परचेज करें, कितने के? फिफ्टी थाउजेंड के गुड्स परचेज करने से होगा क्या, एक तो आपकी इन्वेंट्री इंक्रीज होगी, हाँ या ना, और आपका कैश डिक्रीज होगा, बिल्कुल सही। अब वो एक बात बताओ, इन्वेंट्री इंक्रीज हुई, क्या उसका कोई भी इफेक्ट आपके Quick एसेट्स पे आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इन्वेंट्री Quick एसेट्स का पार्ट होती ही नहीं है। इन्वेंट्री को हम Quick एसेट्स में कंसीडर ही नहीं करते, करंट एसेट में आएगा, लेकिन यहाँ पे इन्वेंट्री इंक्रीज होने का कोई भी इंपैक्ट नहीं आएगा। आपका कैश डिक्रीज हुआ, इसका मतलब आपका Quick एसेट कम हुआ, मैंने इसमें से माइनस कर दिया फिफ्टी थाउजेंड, कितना कर दिया? फिफ्टी थाउजेंड। तो ये आपका आ गया one lakh fifty thousand divided by one lakh, one point five is to one. तो जो रेशियो है वो क्या हो गई? डिक्लाइन। समझ में आया? ध्यान रखना, अगर आपकी इन्वेंट्री इंक्रीज हो रही है तो उसका कोई भी इंपैक्ट आपके Quick एसेट्स पे तो आएगा ही नहीं। यस और नो, इसलिए मैंने इसको बोल्ड कर रखा था क्योंकि इंपॉर्टेंट था, ठीक है। सेकंड आपका क्या है कि आपने गुड्स सेल करे हैं जिसकी कॉस्ट कितनी थी? टेन थाउजेंड की, फोर ट्वेल्व थाउजेंड। ध्यान से समझो। अब देखो इसमें भी आपको क्या बोला है कि आपने गुड्स की सेल करी है। गुड्स की सेल मतलब आपकी इन्वेंट्री कम हो गई। अगर आप गुड्स की सेल करते हो, गुड्स सेल करते हो तो आपकी इन्वेंट्री कम हो गई। आपकी यहाँ पे इन्वेंट्री कम हो रही है कितने से? टेन थाउजेंड से।
और क्योंकि आपने कैश में सेल करी है तो आपका कैश इंक्रीज हो रहा है ट्वेल्व थाउजेंड से। लेकिन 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 ये जो इन्वेंट्री है, क्या ये हमारे Quick एसेट में कोई भी इफेक्ट करेगी? नहीं, इसका कोई इंपैक्ट नहीं आएगा क्योंकि इन्वेंट्री आपकी Quick एसेट्स में इंक्लूड ही नहीं होती। यस और नो? तो इसको तो हम इंक्लूड ही नहीं करेंगे। सिंपली हम क्या करेंगे, अपने कैश को, अपने Quick एसेट को ट्वेल्व थाउजेंड से इंक्रीज कर देंगे। देखो in this transaction stock is decreasing by ten thousand क्योंकि उसकी कॉस्ट टेन थाउजेंड थी और कैश इंक्रीज हो रहा है ट्वेल्व थाउजेंड से। And since stock is not included in the quick asset, stock inventory एक ही बात है, net quick assets is increasing by twelve thousand. तो आपका जो एसेट है, जो आपका Quick एसेट्स है, वो आपका ट्वेल्व थाउजेंड से ही इंक्रीज हो रहा है। यस और नो? तो आपका एसेट कितना हो गया, टू लाख का पहले था, ट्वेल्व थाउजेंड से इंक्रीज हो गया तो two lakh twelve thousand. Current liability one lakh की थी, divided by one lakh two point one two improve हो गया, राइट। थर्ड हमारी क्या है, देखो ध्यान से, अब आपने डिविडेंड पे करा है, इंपॉर्टेंट है, मैंने लास्ट क्लास में भी आपको समझाया था कि डिविडेंड का पॉइंट इंपॉर्टेंट है। देखो जब भी आप डिविडेंड पे करते हो इसका मतलब क्या है कि आप पहले उसको क्या करते हो, डिक्लेयर, पहले आप डिविडेंड को डिक्लेयर करते हो। मैंने पूरा प्रोसेस इसका कल की वीडियो में एक्सप्लेन किया था आपको कि क्या होता है। पहले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स डिविडेंड क्या करते हैं, प्रपोज करते हैं, शेयर होल्डर्स उसको अप्रूव करते हैं, तब जाके वो डिविडेंड डिक्लेयर होता है। डिक्लेयर होने के बाद वो कंपनी की बन जाती है करंट लायबिलिटी, जब तक वो पे नहीं करते। जैसे ही वो पे करते हैं आपकी लायबिलिटी भी कम हो जाती है और आपका कैश भी कम हो जाता है। तो क्योंकि आपने डिविडेंड की पेमेंट कर दी, इसका मतलब वो लायबिलिटी आप पहले बुक कर चुके होगे, अब वो लायबिलिटी कम हो जाएगी और कैश तो कम हो ही रहा है। तो एज्यूम करो डिविडेंड आपने फिफ्टी थाउजेंड का पे किया था, now dividend payable is a current liability. Dividend जो आप पे करते हो वो आपकी करंट लायबिलिटी होती है, बिल्कुल सही। And so when dividend is paid current liability will decrease by fifty thousand. Current liability आपकी फिफ्टी थाउजेंड से डिक्रीज हो जाएगी and cash will decrease by fifty thousand, cash भी फिफ्टी थाउजेंड डिक्रीज हो जाएगा। तो आपका Quick एसेट्स टू लाख का था, फिफ्टी थाउजेंड से वो कम हो गया, कितना हो गया वन फिफ्टी। आपकी करंट लायबिलिटी वन लाख की थी, फिफ्टी थाउजेंड से वो डिक्रीज हो गई, कितनी होगी fifty thousand, answer three to one, इसलिए इंप्रूव हो गया, राइट। Quick एसेट्स आपका इतना ही है, जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैंने आपको बता दिए, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। current ratio, quick ratio दोनों मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाई है, ठीक है। लिक्विडिटी हमारी यहीं पे खत्म होती है, ऐसे ही फटाफट से बाकी सारी रेशियोज भी कंप्लीट करेंगे। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन आपके लिए है। अब आपको पता है कि एक एप्लीकेशन मैंने लॉन्च कर दिया है, वहाँ पे भी आप जो नोट्स हैं, जो टेस्ट है, वहाँ पे अपीयर कर सकते हो। ये नोट्स मैं वहाँ पे डाल दूंगा बहुत जल्दी। टेलीग्राम ग्रुप पे आप मुझसे डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।